पानी एक ऐसी गिज़ा है जिससे दुनिया की हर मैली चीज़ साफ़ की जा सकती है। तभी तो लोग कहते हैं कि अगर आप अपने चेहरे को फेस वॉश से नहीं धोना चाहते तो भी कम से कम दो बार पानी से ज़रूर साफ़ करें। इससे ना कि आपका चेहरा खिला खिला लगता है बल्कि हाइड्रेट भी होता है। आज एक कमाल का नुस्खा बताऊंगी, तो कंप्लीट वीडियो देखना और अच्छे लगे तो लाइक करना मत भूलना। साथ ही मेरा ब्लॉग चेकआउट करें W W W beautiful dash you dot in. यहाँ पर मिलते हैं बहुत सारे ब्यूटी टिप्स, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चेक करना ना भूलें। चलिए बात करते हैं नुस्खे की, तो उसके लिए आपको चाहिए एक चम्मच वाटर, फिल्टर होना चाहिए। इसके बाद इसमें आप ऐड करेंगे टू और थ्री ड्रॉप्स ऑफ हनी। देखिए, मैं रहती हूँ दिल्ली जैसी जगह पर जहाँ का पानी बहुत ज़्यादा सख्त और आपकी स्किन और बालों के लिए बहुत ख़राब माना जाता है, इसीलिए अक्सर लोग फ़िल्टर वाटर ही यूज़ करते हैं, बालों को धोने के लिए भी और चेहरे को धोने के लिए भी। तो इसलिए मैं आपको सजेशन दूंगी कि अगर आप भी ऐसी जगह कहीं रहते हैं तो पानी को बॉईल करके उसमें से एक चम्मच पानी निकाल कर इस्तेमाल कीजिएगा इस रेमेडी को बनाने के लिए, क्योंकि चेहरे का मामला है तो हम कोई रिस्क नहीं ले सकते। ये ना तो कोई फेस पैक है और ना ही कोई क्लिनजर, बट अगर आप अपना पूरा दिन गुजारने के बाद इससे अपना चेहरा साफ करोगी तो ना ही आपके चेहरे पर कोई भी गंदगी, मैल, कालापन रहेगा, बल्कि अगर आपके चेहरे पर कोई साइंस हैं जिनकी वजह से आपको pimples आ सकते हैं, ये उन्हें भी ख़त्म करता है। यकीन नहीं आता तो घर पर बनाकर ज़रूर देखिएगा। बनाने में वक्त ही कितना लगता है, दो मिनट, लेकिन इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। आपको लगेगा जैसे जादू हो गया हो और आपने मार्केट से कोई महंगा क्लिनजर खरीद कर अपना चेहरा साफ कर लिया हो। सिर्फ एक बार के इस्तेमाल से ही ये आपके चेहरे को सेवेंटी परसेंट तक क्लीन करता है और आपका चेहरा ज़्यादा ग्लोइंग और निखरा नज़र आता है। सो गाइज, प्लीज़ ट्राई कीजिएगा इस यूनिक से रेमेडी को अपने चेहरे पर और मुझे रिजल्ट ज़रूर बताइएगा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना मत भूलना। चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching. Bye bye.